पुलांगिर समाभेसरे नविनकु मोदिंक जोर्दार प्रहार मुख्यमंत्रिंकु पाजा बोजाई विदा करिवाकु कंटाबांजी लोकोंकु दिले आहवाद। पाई पड़ान करिवाकु बात्यों है ले उडिया जनत्ता। और इसलिए मैं आज उडिशा के लिए आपसे आशिरवाद मांगने आया हुए। पलांगिर विजय संकल्प सवाबैसरे नविन पटनाएकु प्रधान मंत्रिंकर सिधा सिधा निसाना। कहिले एते वर्षा मुख्यमंत्री रहिवा परेवी तुरुण मुळ स्तरर लोकुंक ठु कटी जाई छन्ती नविन। तुरुण बाजा बजाई बिदाकरिवाकु कंटाबांजि लोकुंक एवान दशन्ती मोदी। खजाना है यहां। लेकिन यहां बर्बादी ही बर्बादी है। इसका गुनेगार कौन है इसका गुनेगार कौन है अब उनको बिजाई देनी चाहिए और अब तो आपके इलागे में मुक्मेंत्री आये चुनाव लटने के लिए जड़ा गाजे बाजे के साथ बिजाई कर दो भाई एक काम करना भाई जम नविन बाबो अगर गल्ती से भी यहां चुनाव प्रचार के लिए आजाए और अगर आपके नसीब में उनको मिलना हो जाए कोई कि वो किसी को मिलते नहीं है लेकिन अगर आपको मिलना हो जाए उनको एक सवाल पूजरा कि आप कांता भाजी से चुनाव लट रहे हैं वहां के बीना कागज लिए हाथ में कागज नहीं रखना है बीना कागज लिए दस गावों के नाम बोल दीजिए मोधी बलांगेरी जनतांको कहिचंते आपन 25 बरस बिजडी को सासन देले बीजडी नेतांको पाखरे बंगला गाडी हेला किन्तु एठाकार जुबक दादन पाई पलान परिबाको पाध्य हेले तेनु ए पलान र परंपरा र समाप्त करिबाको आवां देचंती प्रधान मंत्री आपने करीब 25 साल तक बीजडी को अवसर दिया बीजडी नेताओं के पास बंगले हो गए गाडी आ गई लेकिन यहां से नवजवान दादन के लिए मजबूर है पलायन के लिए मजबूर है आप मुझे पताईए साथियो पलायन की ये परंपरा ये मजबूरी समाप्त होनी चाहिए कि नहीं समाप्त होनी चाहिए कि नहीं प्रधान मंत्री कोई चुन्तिया आमें उडिया अस्मिता को बंधा पड़िवा को देई पारिवाने 25 वर्सर सरकार को आमेके बे प्रश्ण पचारी नहांती सेथिपाई उडिसारा ये परियावस्था तेनु मतदान दिन प्रथमें मतदान तापरे जड़ापान पाई शंकल्पने बाक्कु बीजेपी कर्मियों ने तांकु आभान देई छंती प्रधान मंत्री विरो रिपोर्ट अर्गास लिए उड़िवान पाईल फोल ओ सांग चाती आपनों को पिल्लाटीरो पाठ़ पड़ा ओ केरियर को प्रभाविता करूची के आपनों सितिपें विब्रो तकी तेवे आजी ही असंतु आपनों चाहुंतीवा मनला की सम्पू नाबासिक स्कूल टीस्टी गुरुकुल गोठ़ बाठ़न भूबनिस्वा जादी आपनों को आमों वीडियो टी भल लगिला तेवे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करिबा को जमा भी बूलों तो नहीं